Hello my dear students, तो कैसे हो सब? सब मजे में। देखो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा next important topic, chapter number 2, residence and scope of total income. अब इस चैप्टर में से सबसे इंपॉर्टेंट बात पता है क्या है? देखो क्वेश्चन आएगा वो तो हर चैप्टर में से आना है, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। लेकिन जब भी आप टोटल इनकम का कोई क्वेश्चन करते हो, आगे जाते हैं हमारे पास चैप्टर आता है जिसमें हम टोटल Income Tax की जितनी भी हमारे इनकम है उनको मिलाकर हमें टैक्स देना है, कैसे इनकम बनती है, उसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि उसका Residential Status क्या है। देखो चैप्टर नंबर 1 किया था Residential Status के बारे में थोड़ा सा पढ़ा था, इस चैप्टर में कंप्लीटली सीख लेंगे कि भाई ये जो होता है ना, एक आजकल वो बना हुआ है कि कोई बंदा एक दिन के लिए फॉरेन से घूम कर आ गया, अरे एनआरआई हो गया, वो भी एनआरआई नहीं होता। एनआरआई यानी नॉन रेजिडेंट इंडियन एक्चुअली में कौन होता है याद आपको मैं बताऊँ, ठीक है। तो स्टार्ट करें, लेट्स स्टार्ट इट। अब वैसे ही करेंगे जैसे हम हर चैप्टर में करते आए हैं, बट now फर्स्ट ही अपनी नोट्स निकाल लो जो मैंने आपको एग्जाम ओरिएंटेड बुक जो आपके पास है जिसके साइड में आपको ब्लैंक स्पेस मिला हुआ है, so that you can write notes on it, ठीक है। जिनके पास वो बुक नहीं है डोंट वरी, आप कोई भी रजिस्टर लेके ये नोट्स लिख सकते हो, and if you want to purchase that book you can also do that, ठीक है। चलो chapter number 2, residence and scope of total income. ठीक है student, residence and scope of total income, residence and scope of total income, ठीक है। मैं टोटल इनकम को टीआई लिख रही हूँ। अब यहाँ पर मैम Residential Status का मतलब यही हुआ ना कि कोई बंदा इंडिया का नागरिक है या नहीं, नहीं जी नहीं, ये मतलब नहीं है। देखो नागरिक होने का मतलब होता है कि वो हमारे इंडिया का सिटीजन है या नहीं है, उसके पास इंडिया की सिटीजनशिप है या नहीं है। जैसे हम कहीं बॉलीवुड एक्टर्स एक्टर सुनते हैं कि अरे इंडिया में मूवीज कर रहे हैं but they are not the citizen of India, उन्होंने कहीं बाहर की नागरिकता ले ली है, दैट्स देयर ओन चॉइस, ठीक है ना। तो सिटीजनशिप होती है नागरिकता हमें, लेकिन जो Residential Status होता है वो होता है Income Tax के अकॉर्डिंग कि आप इंडिया में कितने दिन रहे, उस बेसिस पे वो डिटरमाइन करता है। एक बात और, सिटीजनशिप एक बार मिल गई तो मिल गई, ठीक है, मतलब हम वो देश के नागरिक हो गए, हम भारत के नागरिक हैं, जय हिंद जय भारत। लेकिन Residential Status जो है वो हर साल चेक होता है, उसके बेसिस पर Income Tax लगता है, ठीक है। तो लेट्स डू इट. ये जो सबसे पहले ये हर साल डिटरमाइन करना है, shall be determined every year, shall be determined every year, shall be determined every year, ठीक है। हर प्रीवियस ईयर के लिए हमें वो निकालना है। सेकेंड, अभी मैंने आपको क्या बोला, क्या ये सिटीजनशिप के इक्वल नहीं है? Definitely not. So residential status, residential status is not equals to citizenship, is not equal to citizenship.
ठीक है, एक बार यहाँ से देखो, फिर बुक से आपको मैं दिखाती हूँ। फिर बात आती है सबसे पहले सबसे बड़ी कैटेगरी का हम Residential Status निकालते हैं, यानी अपनी कैटेगरी इंडिविजुअल का। ठीक है, इंडिविजुअल कौन होता है? ह्यूमन। ठीक है, अगर हमें कभी भी देखना है कि Residential Status चिंटू मिंटू का Residential Status क्या है, यानी वो जो इंडिविजुअल है वो इंडिया का रेजिडेंट है या सच में उसको एनआरआई बोलने की जरूरत है, तो वो देखते हैं। Residential status of individual, residential status of individual. ठीक है students, it's very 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 important. मैं आपको बता दूं Residential Status में से क्वेश्चन भी आता है और कोई भी क्वेश्चन आप करने जाओगे ना तो उस पर आपको इस चैप्टर की जरूरत तो वही जरूरत पड़ती है। ठीक है, इंडिविजुअल का ठीक, पहले तो दो ब्रॉड कैटेगरीज में डिफाइन कर दिया कि या तो कोई रेजिडेंट होगा इंडिया में या कोई नहीं होगा। ये जो नहीं होता है इंडिया का रेजिडेंट वो होता है एनआरआई, नॉन रेजिडेंट। ठीक है, सो नेक्स्ट टाइम किसी ऐसे पर्सन से मिला जो एक दो दिन को इंडिया से बाहर होकर आया, फिर उस पर एनआरआई नहीं कहने का। ओके, अब इंडिविजुअल और एचयूएफ, ठीक है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, ध्यान सुनना, ये ऐसी कैटेगरीज है, सिर्फ ये दो कैटेगरी ऐसी है। पर्सन की हमने इतनी सारी कैटेगरीज पढ़ी, ये सिर्फ दो कैटेगरी ऐसी है जहां पे रेजिडेंट को फर्दर टू कैटेगरीज में डिवाइड किया, अदरवाइज सिर्फ दो कैटेगरी आर और एन आर, रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट। ठीक है, या तो अब यहाँ पर वो दो कैटेगरीज कौन सी है उनके बारे में बात करें तो स्टूडेंट रेजिडेंट को ना दो कैटेगरी में डिवाइड करा। एक तो होते हैं ऑर्डिनरीली रेजिडेंट, यानी जो मैक्सिमम टाइम मैं बोलूँ तो भाई वो हमारे इंडिया में ही रहते हैं। ठीक है, ऑर्डिनरीली रेजिडेंट लिखो, ordinarily resident, this is not the ordinary, this is ordinarily. ठीक है, सो डिफरेंस है बिल्कुल, ऑर्डिनरीली रेजिडेंट। सेकेंड होते हैं जो रेजिडेंट तो है definitely but not ordinarily resident. ठीक है, सो इनको बोलेंगे आप not ordinarily, it's not ordinary, it's ordinarily. ठीक है, सो कोई इसमें गलती नहीं करनी, नॉट ऑर्डिनरीली रेजिडेंट। चल, अब जब भी मैं आपको क्वेश्चन करवाऊंगी, आगे हम डिस्कस करेंगे, तो हम ओ आर ऑर्डिनरी रेजिडेंट को हम बोलेंगे ओ आर। काफी बार आपको बुक में भी ओ आर लिखा दिखाई देगा, और नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट को बोलते हैं एन ओ आर। अब बुक में कैसे डिनोट होता है अब वो देख लो एक बार। इसको ओ आर को कहेंगे रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरीली रेजिडेंट, यानी आर ओ आर, और ये रेजिडेंट है बट नॉट ऑर्डिनरीली है ना, तो R but N O R, R तो है बट एन ओ आर, ठीक है, और नॉन रेजिडेंट को बोलते हैं एन आर। अब कैसे कौन डिफाइन करेगा, तो पहले तो भाई हम इन दो ब्रॉड कैटेगरीज के बारे में बात करेंगे कि बंदा रेजिडेंट है या एनआरआई, ठीक है। अगर वो रेजिडेंट है फिर देखिए ओ आर है या एन ओ आर है। ओके, समझ आई बात मेरी? कहीं कोई डाउट होगा तो प्लीज साथ साथ में पूछते रहना, definitely you can ask me out any time.
अब हमारे पास ना क्या होता है, कुछ बेसिक कंडीशंस दे दी। क्या दे दिया? कुछ बेसिक कंडीशंस है, कुछ क्या इनफैक्ट दो बेसिक कंडीशंस है। और ये कह रहे हैं कि हम तो इतना भी कह देते हैं कि अगर आप दो बेसिक कंडीशन में से कोई एक भी पूरी कर दोगे ना तो हम कह देंगे ये बंदा इंडिया में रेजिडेंट है। लेकिन अगर दो में से एक भी वो बेसिक भी पूरी नहीं कर पा रहा तो वो एनआरआई है, फिर उसको एनआरआई कहना स्टार्ट कर। देखते हैं बेसिक कंडीशन क्या है। बेसिक कंडीशंस ये कौन से सेक्शन में दी हुई है? तो section number 6 sub section number 1 of income tax act 1961, ठीक है, section number 6 sub section number 1 में दी हुई है। पहली बेसिक कंडीशन है, अच्छा एक तो हाँ यहाँ लिख लो कि कितनी सेटिस्फाई करती है अभी, चाहे एक भी सेटिस्फाई कर देना, एनी वन टू बी सेटिस्फाइड, चाहे एक भी हो जाए बट एटलीस्ट एक तो हो, any one to be satisfied, any one to be satisfied. किस लिए? अगर उसको रेजिडेंट बनना है, for resident. O R N O R बाद में देखेंगे, पहले बेसिक पूरी करके एनआरआई से बाहर निकल के आर बन जाओ। अब पहला पॉइंट है, पहली बेसिक कंडीशन है कि वो पर्सन इंडिया में, मैं कह रही हूँ मैक्सिमम टाइम इंडिया में रहा, तो कितना मैक्सिमम? उसको बोला यार कम से कम तुम पिछले पिछले not in fact it's previous year, ठीक है, जो फाइनेंशियल ईयर है जिसकी हम इनकम निकालने वाले हैं, उस फाइनेंशियल ईयर को Income Tax में क्या बोलते हैं? Previous year. अरे I know my students are so smart. Previous year में अगर वो इंडिविजुअल एटलीस्ट 182 डेज इंडिया में था प्रीवियस ईयर में, यानी हमारे पेपर में कौन सा प्रीवियस ईयर एप्लीकेबल है फॉर द 2024 एग्जामिनेशंस, कौन सा प्रीवियस ईयर है? प्रीवियस ईयर है हमारे पेपर के लिए, जल्दी से बता दो, 2023-27। बताया था ना मैंने, फाइनेंस एक्ट 2023 is applicable and previous year 2023-24, ठीक है, लिख लो एक बार, लिख लिया सबने, चलो ठीक। अब वो कह रहा है इस प्रीवियस ईयर में वो इंडिविजुअल, वो जो पर्सन है, वो इंडिविजुअल जो है वो एटलीस्ट इंडिया में 182 डेज रहा हो, तो stay in India, stay in India for at least कितने दिन, कम से कम, ज्यादा दिन रहा है तो ठीक है, पर कम से कम 182 डेज वो इंडिया में रहा फॉर 182 डेज कब, इन प्रीवियस, ठीक है। या फिर उसने ना चलो वही नहीं हो पाई, कई बार क्या होता है ना कि पर्सन मैक्सिमम टाइम इंडिया में ही रहता है, किसी कारणवश किसी भी रीजन की वजह से उसको कुछ टाइम के लिए इंडिया से बाहर जाना पड़ रहा है और इस वजह से वो प्रीवियस ईयर में इंडिया में नहीं है और उसकी मजबूरी भी देख रहा बंदा, मतलब Income Tax मजबूरी ना देखे या बस ये कहते नहीं कि ये तो एनआरआई रख नहीं, उसको कहा कोई भी अगर तुम पिछले साल, सॉरी नॉट पिछले साल, प्रीवियस ईयर में 182 डेज इंडिया में नहीं थे चलेगा, एटलीस्ट 60 डेज थे, तो वो कह रहा है फिर आप एक काम करो, ठीक है, पहले इसको समझे आने चाहिए। हमारे पास जो प्रीवियस ईयर है 2023-24, वो कह रहा है इसमें तो फिर आप कम से कम 60 डेज इंडिया में रहने चाहिए। 60 तो रहा ही होगा, 2 महीना हो गया अप्रॉक्स, ठीक है। स्टे हो 60 डेज। अब मैम 2 मंथ्स लिखते नहीं, क्योंकि कभी 30, कभी 31, फेब 28, अब 2024 फेब 29, लीप ईयर, ठीक है, वो 60 डेज कैलकुलेट। अब वो इंडिया में कम से कम 60 डेज रहा हो प्रीवियस ईयर तो भी चल जाएगा। इसके साथ में हम कह रहे हैं ना वो मैक्सिमम टाइम इंडिया में रहता था, पिछले साल नहीं रहा पाया, चलो कोई नहीं। तो यहाँ तो ये हो गया, अब प्रीवियस ईयर पे इतना था, साथ के साथ ही उससे immediately four preceding previous years, यानी we are talking about the previous year 23-24 ना, इसके इमीडिएटली यानी एकदम पहले के 4 प्रीवियस ईयर लिख लो, 1 2 3 4, कौन से होंगे? 22 23, बैक काउंटिंग करनी है, 21 22, 20 21 एंड 19 20, ठीक है। वो इन चारों सालों में मिलाकर, इन चारों प्रीवियस ईयर्स में मिलाकर इंडिया में एटलीस्ट 365 डेज। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो गई कि हमारे वाले प्रीवियस ईयर में 60 डेज, उसके इमीडिएटली एकदम पहले के चार प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर्स में 365 डेज कम से कम इंडिया में था, तो भी हम उसको रेजिडेंट बोलेंगे। हमने समझ लिया वे पिछले साल कोई मजबूरी थी, नहीं रह पाए इंडिया, ठीक है। लिखो अब यहाँ पर, तो stay in previous year, stay in previous year 60 days plus, ठीक है, और लिख लो इनफैक्ट एटलीस्ट 60 डेज, ठीक है, stay in previous year at least 60 days की कम से कम 60 दिन था, okay, plus 365 days again at least कम से कम, और we can write 365 days और मोर, यानी 365 डेज या उससे ज़्यादा, एक ही बात है, कम से कम 365 दिन या 365 या ज़्यादा, एक ही बात है, है ना। एटलीस्ट कितना है वो in last four previous year, in last four previous year immediately preceding the previous year, एकदम इस वाले प्रीवियस ईयर से पहले वाले, ये नहीं है कि कभी कभी चार ले लो, in last four previous years immediately, immediately preceding the previous year. समझ आई बात? तो ये दो बेसिक कंडीशन है पर्सन को, इंडिविजुअल को, ये दो में से कोई भी एक सेटिस्फाई कर दे तो वो रेजिडेंट बन गया। चलो जी, चिंतामणि रेजिडेंट बन गया। इस चार्ट को भी बना लेना और ज्यादा अच्छे से सेकंड कंडीशन को समझने के लिए, ठीक है। ये बना लिया, चलो फिर उसके बाद बात आती है अब रेजिडेंट है पता चल गया, कैसे पता चलेगा, कौन बताएगा कि ओ आर है या एन ओ आर है? अरे कंडीशंस ही बताएंगे स्टूडेंट्स, क्यों टेंशन ले रहे हो, लिखो इसके बारे में। तो यहाँ पे हमारे पास बात आती है एडिशनल कंडीशंस। एडिशनल कंडीशन जो ये बताती है कि पर्सन आर है या एन ओ आर, ओ आर है या एन ओ आर है। एडिशनल कंडीशंस सेक्शन नंबर है section number 6, sub section number 6। Section 6 का सबसेक्शन 6 एडिशनल कंडीशन, सेक्शन 6 का सबसेक्शन 1 बेसिक कंडीशंस, ठीक है। यहाँ पर दो कंडीशंस गिवन है। अच्छा अगेन दो में से एक मैच ही था, अब तो ओ आर या एन ओ आर है ना, तो उसको बोला अगर दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड होंगी, थोड़ा टफ एग्जाम होता है, दोनों कंडीशंस नहीं, हमारे वाला एग्जाम इजी आएगा, कंडीशंस टफ कर दी, ठीक है, पेपर इजी आएगा, आपको आता होगा तो इजी इजी है सब। तो दो कंडीशंस दोनों सेटिस्फाई हुई तो ओ आर बोलेंगे, अदरवाइज एन ओ आर, ठीक है। लिखो यहाँ पर if both satisfied, if both satisfied then O R, तब वो ओ आर हो गया, अदरवाइज क्या हो गया N O R, not ordinarily resident. Okay, अब वो दो कंडीशंस क्या है, बड़ी इंटरेस्टिंग कंडीशंस है। पहली कंडीशन तो देखो वो ये कह रहे हैं कि सुनो ध्यान से सुनना, फर्स्ट कंडीशन है कि वो पिछले 10 सालों में, यानी अच्छा बात आती है कि मैम ये वाला जो चल रहा है वो ना, ना इसकी बात हो गई, प्रीवियस 23-24 के बारे में बात नहीं कर रहे, वो वो बेसिक में आ गया, बात खत्म। अब कह रही है प्रीवियस ईयर 23-24 से इमीडिएटली प्रीसीडिंग 10 प्रीवियस ईयर्स में से वो किसी भी 2 साल में भी, अगर एटलीस्ट 2 ईयर्स में भी वो इंडिया में क्या था, रेजिडेंट था। समझो इस बात को। यहाँ कह रहा है एडिशनल कंडीशंस के लिए मैं इसी चीज को, एक होता है स्टे, स्टे मतलब होता है रहना, रेजिडेंट का मतलब होता है कि उसने बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई करके एनआरआई की क्राइटेरिया से बाहर आया, रेजिडेंट बना, यानी 182 डेज या 60 डेज का 365 बना। वो था 10 प्रीवियस ईयर्स में से। कौन से 10 प्रीवियस ईयर्स? 2023-24 ये तो निकाल ही रहे हो कि वो रेजिडेंट है या नहीं है, तो ये तो नहीं होगा। इसके पिछले 10 साल, ठीक है, उसमें से कम से कम 2 सालों में रेजिडेंट होना चाहिए, चाहे ओ आर हो चाहे एन ओ आर हो, कोई भी, बस रेजिडेंट होना चाहिए। अगर वो पिछले 10 सालों में से 2 साल में रेजिडेंट था तो पहली कंडीशन सेटिस्फाई। लिखो यहाँ पर रेजिडेंट होना चाहिए, रेजिडेंट ऑफ इंडिया कितना स्टूडेंट्स, एटलीस्ट कम से कम at least 2 years out of 10 last previous years, ठीक है। अब लिख लेना immediately preceding the previous year, यानी भी प्रीवियस ईयर कैसे देखोगे 23-24 में, वो तो निकाल रहे हो उससे पिछले वाले 10 इयर्स, ठीक है। So immediately immediately preceding previous year. समझ आए? इसके बाद आती है सेकंड कंडीशन। रेजिडेंट देख लिया, हाँ, वो कहता है जरा आ जाओ फिर रहना भी देख लेते हैं। अभी तो देखा प्रीवियस ईयर का देखा आपने रहना 23-24 का, उसके पिछले 7 सालों का रहना भी देखेंगे, पिछले 7 सालों का। ये वो कह रहा है यानी इंडिया में उसका स्टे होना चाहिए, स्टे इन इंडिया कितना, क्यूमुलेटिव कंडीशन है, यानी दोनों सेटिस्फाई करनी है, रेजिडेंट भी होना चाहिए और ये स्टे भी। तो बहुत ही को बेसिक दिया है, 10 सालों में से 2 साल रेजिडेंट है, ये तो हो ही जाता है ना कि भाई और तो तभी होगा, इतना तो तभी रहता होगा। तो स्टे इन इंडिया कितना, एटलीस्ट कम से कम 730 डेज बाय 7 ईयर्स। और इसको पूरा लिखना क्योंकि 730 दिन है, 730 डेज है, ठीक है। So don't do this mistake कि आप लिख रहे हो कि बाय 730 बाय 7 ईयर्स, 730 साल नहीं है, 730 दिन है, ठीक है। 730 डेज होना चाहिए 7 ईयर्स पे। कितने में स्टूडेंट ये 7 ईयर्स यानी लास्ट 7 प्रीवियस ईयर्स, ठीक है। वही same line immediately preceding the previous year, last, last 7 previous year यानी प्रीवियस ईयर 23-24 की बात ये एडिशनल के लिए उसके पिछले 7 साल दिखे। आई होप क्लियर है सबको, कोई डाउट नहीं, पक्का? चल फिर मैसेज करके बताते रहना मुझे कि समझ आ रहा है। वो एज अ मोटिवेशन मेरे लिए भी काम करता है कि आप सबको अच्छे से समझ आ रहा है, ठीक है। अब बात आती है हिस्ट्री कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स। देखो स्टूडेंट्स, इंपॉर्टेंट नोट्स। अच्छा अभी का बुक पर भी आ जाओ। ओके, सो आपको पता है ये सब आपके पास है एग्जाम ओरिएंटेड नोट्स स्टूडेंट्स, एक बार इन पर भी आ जाइए, ठीक है। बुक निकाल लो, आ जाओ पेज नंबर 31 पर। पेज नंबर 31 देखो यहाँ पे ये दिया है residential status of individual. Basic condition क्या है कि वो इंडिया में उसका स्टे होना चाहिए फॉर 182 डेज और more in previous year. Previous year कौन सा मैंने लिख दिया है, करंट प्रीवियस ईयर, ठीक है। क्या 182 डेज या मोर वो प्रीवियस ईयर 23-24 में होना चाहिए, या फिर इंडिया में स्टे 60 डेज का और उससे ज़्यादा का प्रीवियस ईयर में और उसके पिछले 4 प्रीवियस ईयर में 365 डेज और, ठीक है। फिर बात आती है एडिशनल कंडीशंस, ये भी अभी हमने पढ़ी, 2/10 रेजिडेंट होना चाहिए और 730 डेज बाय 7 का जो है उसका स्टे होना चाहिए। अब यहाँ पे नेक्स्ट इज, देखो यार सारे नोट्स मैंने आपको दे दिए हैं तो कंफ्यूज मत होना, कोई भी एक बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई करती तो आर माना जाएगा, अदरवाइज एन आर। दोनों कंडीशन अगर वो सेटिस्फाई करेगा एडिशनल तब आर ओ आर होगा, अदरवाइज एन ओ आर होगा। तो अब करें इसके आगे का, यस आइए स्टूडेंट्स, अब यहाँ पे कुछ नोट्स लिखते हैं, आ जाओ, ठीक है, इंपॉर्टेंट नोट्स है। मैम आपने कहा पर का स्टे होना चाहिए इंडिया में, तमिलनाडु में हो, हरियाणा में हो, दिल्ली में हो, या फिर कहीं और हो, पंजाब में हो, यूपी में, उत्तराखंड में, कहीं भी कहीं भी हो भाई, पूरा इंडिया है। मैं ये कह रही हूँ हमने इंडियन टेरिटरी के अंदर, चाहे इंडिया की हवा में है, इंडिया के पानी में, इंडियन टेरिटरी में होना चाहिए, ठीक है। तो लिखो student, stay in India Stay in India, stay in India includes, इसमें और क्या इंक्लूड होगा? Even the territorial water of India, even the territorial water of India. अच्छा, क्या बताया था मैंने आपको स्टूडेंट्स, जीएसटी पे पढ़ा था हमने, इंडिया का टेरिटोरियल वाटर कहाँ तक है? अरे कहाँ तक है जल्दी बताओ। ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स है सी में, पढ़ा था ना हमने, यस, एन एम मतलब nautical miles into sea. Okay clear. Second उसने कहा है जरूरी है क्या कि वो जो है एक ही जगह पर हो, कहीं भी हो, मैं कह रही हूँ वो पूरे इंडिया में घूम भी रहा हो रहा है, टूरिस्ट भी हो, फिर भी चल जाएगा, वो तो घूम रहा है, कोई नहीं, इंडिया में तो है, तो जरूरी नहीं है कि एक ही प्लेस पर हो। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज, क्या ये जरूरी है कि एक साथ हो? नहीं, ये भी जरूरी नहीं है, ठीक है। चाहे वो जनवरी में आया, फेब में चला गया, मार्च में आ गया, जनवरी एक दिन आया फिर नहीं आया, कुछ भी हो, टोटल मिला के डेज कंप्लीट होने चाहिए। ओके, लिखो student, stay, stay not necessary, not necessary to be continuous और एक्टिव। इसका मतलब ये हुआ कि एक साथ होना जरूरी नहीं है। Stay not necessary to be continuous, continuous C O N T E N U O U S, ठीक है, C O N T, C O N T I, sorry दोबारा बोल रही हूँ, C O N T I N U O U S, continuous और एक्टिव। एक्टिव मतलब है जरूरी नहीं कि वो उस टाइम पे कुछ काम ही कर रहा हो, तो है, रह रहा आराम से, वो भी दिक्कत नहीं है। सेकेंड बात आती है, ना ही ये जरूरी है कि वो सेम प्लेस पर हो और at same place, it is not necessary at all. उसके बाद स्टूडेंट, कोई भी पर्सन, ध्यान से मेरी बात सुना, बेसिक नॉलेज दे रही हूँ आपको, कोई भी बंदा, कोई भी इंडिविजुअल जो है ना, वो सिर्फ एक ही कंट्री का नागरिक हो सकता है। अगर उसके पास मान लो कहीं और की, ठीक है, सपोज यूके की सिटीजनशिप है तो इंडिया की सिटीजनशिप नहीं होगी, इंडिया की सिटीजनशिप है तो किसी और कंट्री की सिटीजनशिप नहीं होगी। जय हिंद जय भारत, एक ही कंट्री के एक ही देश का नागरिक एक पर्सन हो सकता है, ठीक है, उसको सिटीजनशिप दी जाती है तो बस वो वही का नागरिक होता है। ओके, तो यानी इसका मतलब है, अच्छा मैम चेंज हो सकता है, हाँ लोग सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करते हैं, मान लो किसी और कंट्री के सिटीजनशिप के लिए अप्लाई खुद से कर रहे हैं तो फिर ओके, अगर वहां से पास होता है तो वो वहां का सिटीजन हो जाएगा, इंडिया का नहीं। एक चीज, बट क्या वो रेजिडेंट हो सक-, हो सकता है ना? मान लो अब हमारे इंडिया में वन एटी टू डेज वाला रूल है, किसी कंट्री में थर्टी डेज का हुआ, तीस दिन रहा, तो वो वहाँ का भी रेजिडेंट हो सकता है। इट मीन्स रेजिडेंट हो सकता है एक से ज्यादा कंट्रीज का, resident in more than one country, in more than one country? या दैट्स अलाउड। पता ही होता ही है, ऐसा हो जाता है, कोई बात नहीं है, लेकिन सिटीजनशिप नहीं होती एक से ज्यादा country. Citizenship in more than one country नहीं, ऐसा नहीं होता। That's a very basic knowledge, you must know it. ठीक है, we are going to become professionals, so we are suppose to कि हमारे पास भी ये नॉलेज होगी। ओके, अब यहाँ पे नेक्स्ट आता है वो ना इंडिया में जिस दिन आया, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट अगेन, लिख लो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। जिस दिन वो इंडिया में आया, ठीक है ना, वो बाहर गया हुआ था, वो मान लो फर्स्ट जनवरी को आया, तो क्या फर्स्ट जनवरी स्टेट इंडिया में इंक्लूड होगा? हाँ होगा ना, इंडिया में तो था ना, वो सिर्फ दस मिनट के लिए आया, मैं कह रही हूँ बारह बजने से दस मिनट पहले आया, फिर भी होगा। फर्स्ट जनवरी भी इंक्लूड होगा। जिस दिन जा रहा है क्या वो डे इंक्लूड होगा? यस। तो अराइवल प्लस डिपार्चर दोनों डेट इंक्लूड होंगे। ठीक है, लिखो first point, date of arrival, date of arrival plus date of departure plus date of departure. Yes, everything is given in the exam oriented notes. इसमें आपको मैंने वो टेक्निकल लैंग्वेज लिखी है स्टूडेंट्स, ये लैंग्वेज जो पेपर में लिखनी है, लेकिन आपको समझने के लिए एक बार बेसिक लैंग्वेज में समझना होगा। Okay, so date of arrival plus date of departure includes होता है stay period, includes it stay period. Okay, departure मतलब जिस दिन जा रहा है, अराइवल मतलब जिस दिन आया है। अब वेरी इंपॉर्टेंट, कुछ कंडीशन ऐसी है, कुछ इंडियन सिटीजन मैं कहूँगी ऐसी है जिन पर वो सेकेंड कंडीशन अप्लाई नहीं होती, मतलब वो साठ दिन वाली बात उन पे नहीं है, उनको इंडिया का रेजिडेंट सिर्फ तब मानेंगे अगर वो हमारे इंडिया में 182 डेज और मोर थे in the previous year. Yes, otherwise नहीं। ऐसे कौन से पर्सन है, आइए देखते हैं। तो कंडीशंस, ऐसी कंडीशंस, ऐसी conditions in which second basic condition not applied, in which second basic condition not applied. देखो, जब तक आप कभी भी सिंपल लैंग्वेज में कोई भी प्रोविजन नहीं समझोगे, आप डायरेक्टली अगर लीगल लैंग्वेज पढ़ रहे हो आपको नहीं समझ आएगा। ठीक है, दैट्स वाई पहले सिंपल देन लीगल। एक बार नोट्स भी देख लो, यहाँ लिखा हुआ मैंने। Term stay in India includes the territorial water of India. ठीक है, अब बात आती है, जरूरी नहीं है कि स्टे कंटिन्यूस और एक्टिव हो या फिर वो एक ही जगह पर नहीं। फिर बात आती है कि जब भी हमें नंबर ऑफ डेज देख रहे हैं इंडिया में, तो date of arrival plus date of departure दोनों कंसिडर होंगे। समझ आने के बाद चलो नेक्स्ट इज कि रेजिडेंस और सिटीजनशिप जो है वो बिल्कुल अलग है। Okay, clear? Now let's do it. Now the next point is, कौन सी ऐसे पॉइंट्स हैं जहां पर सेकंड बेसिक कंडीशन एप्लीकेबल नहीं हो रही? देखते हैं। देख, अगर कोई पर्सन इंडियन सिटीजन है, पहली बात तो इंडियन सिटीजन होना चाहिए।
इंडिया का सिटीजनशिप उसके पास होनी चाहिए, तभी हम ये पॉइंट्स उस पर एप्लीकेबल होंगे, अदरवाइज उस पर ये तीनों पॉइंट्स एप्लीकेबल ही नहीं है। अब आप ये सोचोगे मैम वैसे फायदा किसको है? देखो इंडिया का रेजिडेंट होने में ऑलवेज फायदा, लेकिन रेजिडेंट से थोड़ा कंपैरेटिवली उसके ऊपर ना कुछ पॉइंट्स पे जहाँ पर एनआरआई पे टैक्स नहीं लगता, रेजिडेंट को लगता है। क्यों? क्योंकि रेजिडेंट जो है वो इंडिया की ज्यादा सर्विसेज को यूज कर रहा है, तभी इन्होंने कुछ लोगों को कह दिया चलो आपको सेकेंड कंडीशन से एग्जाम्प्ट करते हैं कि आप लोगों को टैक्स उन पॉइंट्स पे ना देना पड़े, ठीक है। तो ऐसे इंडियन सिटीजन यहाँ पे स्टूडेंट्स आगे ना तीन पॉइंट्स पर रही है, तो मैं नेक्स्ट पेज पे लिख रही हूँ, ठीक है। मैं इसका आगे का जो चार्ट है वो नेक्स्ट पेज पे बना रही हूँ। आपके पास नीचे स्पेस है, definitely you can make out there. तो इंडियन सिटीजन, इंडियन सिटीजन तीन ऐसे लोग हैं, तीन ऐसी कैटेगरीज हैं जहां पे स्टूडेंट्स इनफैक्ट ये बोल दिया कि देखो भाई इन तीनों के ऊपर हम टैक्स जो है मतलब उसको रेजिडेंट हम सिर्फ तभी मानेंगे अगर ये 182 डेज या ज्यादा इंडिया में रहे होंगे, अदरवाइज हम उनको रेजिडेंट तो नहीं मानेंगे। राइट, डोंट थर्ड भी बना लो यहाँ पर। ओके, चार्ट बन गया सबका। प्लीज पहला तो ये बोला अगर कोई पर्सन प्रीवियस ईयर में इंडिया से गया है, क्यों गया है? क्योंकि वो बाहर जाकर ना कहीं पे जॉब करने वाला है, ठीक है। अगर वो इंडिया के बाहर इसलिए गया है कि वो इंडिया में जॉब कर, इंडिया के बाहर कहीं जॉब करने वाला है, तो फिर हम उस पर सिक्सटी डेज वाला नहीं देख रहे। सिर्फ अगर वो वन एटी टू डेज या इंडिया में था तो हम कहेंगे हमारा रेजिडेंट है अदरवाइज नहीं। तो फर्स्ट इज लीव इंडिया, उसने प्रीवियस ईयर में इंडिया से क्यों गया है? Leave India during the previous year because for the employment purpose. Leave India during previous year for employment purpose, for employment purpose, ठीक है, आउटसाइड इंडिया। अगर वो जॉब करने के लिए हमारे इंडिया से बाहर गया है, नो वरी, हम उसको सिर्फ और सिर्फ तब अपना रेजिडेंट बोलेंगे जब वो इंडिया में वन एटी टू डेज या उससे ज्यादा रहेगा होगा, ठीक है। फिर अदर स्टूडेंट जो इंडियन शिप होती है ना, इंडियन शिप जो होती है, मतलब जो हमारे इंडिया की शिप है, अब स्टूडेंट्स इंडियन शिप के ना क्रू मेंबर्स होते हैं, तो उन्होंने कहा अगर एक क्रू मेंबर की तरह, इंडियन शिप के क्रू मेंबर की तरह वो पर्सन इंडिया से बाहर जा रहा है तो ठीक है ना, in that case also only first condition will be applicable, not the second one. देखो स्टूडेंट्स, बीइंग अ क्रू मेंबर, वो इंडिया से बाहर, अगर कोई इंडियन सिटीजन है जो कि crew member, being a crew member of Indian ship, of Indian ship, foreign ship नहीं इंडियन शिप का होना चाहिए, ठीक है। Leave India during the previous year, leave India during the previous year, लीव इंडिया, इंडिया के बाहर गया during the previous year, so in that case also उस पर सेकेंड कंडीशन एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। उसको भी एग्जाम पे कर दिया भाई, ठीक है, आपसे उतना वाला टैक्स तभी नहीं है अगर आप, अ, 182 डेज से ज़्यादा इंडिया में रहे होंगे। क्लियर है ये? कोई डाउट यहाँ तक पक्का से? चलो ठीक। फिर थर्ड पॉइंट हमारे पास आता है स्टूडेंट, अगर कोई पर्सन, अब ये पॉइंट तब एप्लीकेबल होगा अगर वो जो पर्सन है वो इंडिया का, इंडियन ओरिजिन का होगा। मैम इंडियन ओरिजिन मतलब मैं ये कहूँगी कि उसकी जड़ें इंडिया में, यानी वो खुद, उसके पेरेंट्स या उसके ग्रैंड पेरेंट्स, जो अनडिवाइडेड इंडिया था ना हमारा, जब इंडिया डिवाइड नहीं हुआ हुआ था, क्या अगर वो उस टाइम पर बॉर्न हुए हैं, वो खुद उसके पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स अनडिवाइडेड इंडिया में बॉर्न हुए, तभी हम कहते हैं कि वो पर्सन इंडियन ओरिजिन का है। ठीक है स्टूडेंट, या फिर first condition, second condition, third समझते हैं, ठीक है। पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, और पहली बात तीनों पर्सन के पास इंडिया की, इंडिया का सिटीजनशिप होना चाहिए, तब उनको एग्जाम्पशन मिलेगी, नहीं otherwise. Person of Indian origin exemption मतलब देखो ना, तुमको सिर्फ तब ज्यादा टैक्स देना अगर वो 182 डेज या ज्यादा, 7 दिन नहीं देखेंगे। Person of Indian origin engaged outside India, यानी वो किसी भी वजह से इंडिया के बाहर जा रहा है, एंगेज्ड आउटसाइड इंडिया इन, किस लिए गया मैंने बाहर, ठीक है। अब जस्ट, जस्ट वेट इट आउट, ठीक है। चलो तो मैंने साइड चेंज कर ली so that you can, you guys can write better. अब person of Indian origin engaged outside India in, किस लिए गया है, यानी वो इंडिया के बाहर रहता है, ठीक है। वो क्या कर रहा है स्टूडेंट्स, वो ना या तो किसी जॉब की वजह से बाहर रहता है, इन एनी एम्प्लॉयमेंट, या फिर वो क्या करता है, उसका बाहर बिजनेस या प्रोफेशन है, ठीक है, बाहर प्रोफेशनल बाहर काम कर रहा है या उसका खुद का बिजनेस है। हाँ वो प्रीवियस ईयर में बाहर गया, नहीं नहीं, ये पता है क्या होता है, अब मान लो ना किसी के वो खुद उसके पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स अनडिवाइडेड इंडिया में बॉर्न हुए, यानी कितने टाइम से वो इंडिया में ही थे, ठीक है। अब उस केस में ये माना जाता है कि अपने रिलेटिव्स वगैरह से मिलने को आएगा, अब वो बाहर रह रहा है, वहां कोई एम्प्लॉयमेंट या बिजनेस या प्रोफेशन करता है, और इंडिया में जो है वो कभी कभी विजिट करने के लिए आ रहा है, तो उसको भी बोला चलो ठीक है, अगर आपकी इनकम जो है इंडियन इनकम है, बात सुनना मेरी ध्यान से, पहली बार पर्सन इंडियन ओरिजिन गया तब हम कह रहे हैं उसके रिश्तेदार काफी होंगे इंडिया में, रिश्तेदारों से मिलना पड़ेगा, बुरा क्या करेंगे बेटा, ठीक है ना। आप उसको बोला कि अगर आप एम्प्लॉयमेंट पर्पस या बिजनेस या प्रोफेशन की वजह से बाहर रहते हो, आपकी जो इंडिया की इनकम है वो सिर्फ 15 लाख रुपए तक है, तो हम आपको एग्जाम्प्ट करेंगे सेकंड कंडीशन से, सिर्फ तब आपको ज्यादा टैक्स लगाएंगे अगर आप हमारे इंडिया में जो है 182 डेज या ज्यादा थे, ठीक है। लिखो इसके आगे फर्दर पॉइंट्स लिखो। तो क्या कह रहे हैं वो, इस केस पे वो इंडिया को विजिट कर रहे हैं in previous year, visiting India विजिटिंग इंडिया, ठीक है, ड्यूरिंग प्रीवियस ईयर, वो प्रीवियस ईयर पे इंडिया में आ रहा है, प्लस उसकी टोटल इनकम जो है, टोटल इनकम, टोटल इनकम जो है इन प्रीवियस ईयर कितनी है, ठीक लिमिट तक है, बहुत ज्यादा भी नहीं है, इतने पे टैक्स कैसे छोड़ेंगे, अप टू रुपीज फिफ्टीन लाख। मैंने बोला इतने पे टैक्स कैसे छोड़ेंगे, इट डजेंट मीन कि उसको टैक्स नहीं देना पड़ता, टैक्स तो देना होता है एनआर को भी, लेकिन कुछ ऐसी है जैसे मान लीजिए उसकी फॉरेन की इनकम पर उस पर इंडिया टैक्स दीजिएगा, ये वर्डिंग्स होती है, ठीक है। अगर उसकी total income in previous years up to rupees fifteen lakhs है तो फिर उसको सेकंड कंडीशन से एग्जाम कर दिया। अब यहाँ पे बात आती है टोटल इनकम में क्या फॉरेन इनकम वाली सोर्स है? नहीं, फॉरेन की इनकम से वो खुद देख लेंगे। सो टोटल इनकम जब भी कैलकुलेट करेंगे सिर्फ इंडियन इनकम देखेंगे, यानी total income is excluding, excluding the foreign income. Total income is excluding the foreign income, ठीक है। फॉरेन इनकम यहाँ पे नहीं देखते। अब उसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ पर लिख लीजिए पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन का मतलब, जिससे कि आपका कंफ्यूज ना हो, ठीक है, कि हम इंडियन ओरिजिन किसको कहते हैं। लिखो यहाँ पे person of Indian origin, person of Indian origin. देखो आपको पता है income tax, जीएसटी, ऑडिट अकाउंट सब में हम ऐसे ही नोट्स बना रहे हैं, तो अगर ऐसे नोट्स बनाना चाहते हो ना तो साथ के साथ में प्लीज रजिस्टर पेन सब लेकर बैठा करो, ये मिस्टेक मत करना कि अरे नहीं ठीक है नोट्स किसको बना रहे हैं। आपको बुक चाहिए डेफिनेटली चाहिए, लेकिन साथ में आपको ये नोट्स भी चाहिए। देख मैं आपको बता दूँ, ये पूरी जो बुक है ना स्टूडेंट्स मेरी, ये completely based on these notes है। अगर मैं आपको एक बार नोट्स ना भी लिखवाऊंगा तो भी चल जाएगा अगर आपके पास ये बुक है, क्योंकि कंप्लीटली इसी तरीके के मेरे हैंड रिटन नोट्स है। मैम फिर आप लिखवा क्यों रहे हो? वो इसलिए जिससे आपकी साथ साथ राइटिंग प्रैक्टिस हो जाए और जितना लिखोगे उतना माइंड में ज़्यादा और बैठ जाता है, ठीक है। चलो, लेकिन अगर किसी के पास कोई, अ, कंप्लीट नोट्स नहीं बना पा रहा, वो क्या आपके पास, तो that will be even sufficient, ठीक है। उससे भी आपका काम चल जाएगा। काम क्या चलेगा, बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं। Okay, person of Indian origin, इसको करेंगे हम कि ये इंडियन ओरिजिन का पर्सन है। अगर वो उसकी तीन कैटेगरीज, वो खुद यानी सेल्फ या इसके पेरेंट्स, सेल्फ पेरेंट्स या फिर उसके ग्रैंड पेरेंट्स या फिर उसके ग्रैंड पेरेंट्स। तो आप मैम पेरेंट्स यानी सिर्फ पेटर्नल साइड या maternal side, either of parents, either mother either father. Grand parents यानी पेटर्नल या मैटरनल, आइदर ऑफ ग्रैंड पेरेंट्स यानी चाहे, अ, जो मदर के पेरेंट्स है चाहे फादर के पेरेंट्स, किसी के, ठीक है। सो सेल्फ पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स अगर वो बॉर्न हुए हैं, were, were born in, were born in undivided India, Were born in undivided India. So in that case, students हम उनको बोलते हैं कि वो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है। अब एक बात आती है मैम, आपने यहाँ लिखा अप टू रुपीज फिफ्टीन लाख, यस, अगर पंद्रह लाख से ज्यादा की इनकम हुई फिर क्या होगा? फिर सेकंड कंडीशन एप्लीकेबल है, लिख लो। If income is, if income is more than rupees 15 lakh, up to 15 है तो सेकंड कंडीशन एग्जाम्प्ट है, but if income is more than rupees 15 lakh, पंद्रह लाख से ज्यादा की इनकम है, then second condition applicable, then second basic condition applicable, then second basic condition applicable. Okay, अब एक पॉइंट स्टूडेंट्स और एक चीज है यहाँ पर देखो, मैंने ना आपको कहा था कि अगर कोई पर्सन इंडियन शिप का क्रू मेंबर है, जब वो शिप पर जाता है ना तो उसको ना एक कॉन्टिन्यूस डिस्चार्ज सर्टिफिकेट साइन करना होता है, यानी मैं इस दिन जा रहा हूँ क्योंकि इंडियन शिप का ये हमारे इंडिया का ही शिप का मेंबर है। उसके केस में जब उसने कॉन्टिन्यूस डिस्चार्ज सर्टिफिकेट को साइन किया, मैं suppose that person is signing that I am going on the fifteenth February, ठीक है, अब जब वो फिफ्टींथ फेब को जा रहा है उसको कहते हैं एंटरिंग, ज्वाइनिंग द शिप, ठीक है। फिर जब फिर वो साइन ऑफ करता है कि मैं इस दिन यहाँ से निकल रहा हूँ, वो जो बीच का पीरियड है ना उसको कभी भी हम स्टे में इंक्लूड नहीं रखते, बाहर रखते। क्यों हम नहीं जानते भाई वो उस टाइम पर वो तो एक इंडियन शिप का मेंबर था, क्रू मेंबर है, तो उसको ये बेनिफिट दे दिया कि उस टाइम पीरियड को हम इंक्लूड नहीं करेंगे। ओके, तो अगेन बेनिफिट हो गया, यानी वो टाइम पीरियड भी कम है तो 182 डेज बनने में काफी दिक्कत हुई, मतलब 182 डेज मुश्किल से बनेंगे तो इनकम पर टैक्स टफ रहेगा। क्लियर? ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पे द स्टे एक्सक्लूड्स, जो सेकंड पॉइंट हमने लिखा था उसके स्टे में कुछ एक्सक्लूजन्स रहेंगे। स्टे एक्सक्लूड्स, स्टे एक्सक्लूड्स क्या क्या एक्सक्लूड रहेगा? Date, date entered into, date entered into continuous discharge certificate, continuous discharge certificate, continuous discharge certificate. क्या continuous discharge certificate in respect of joining that ship, in respect of joining the ship. एक तरीके से ये कह दिया कि जितने दिन तुम शिप पे थे ना, हम वो मानेंगे ही नहीं कि तुम इंडिया में थे। Okay, date entered into continuous discharge certificate in respect of joining the ship and end कब करेंगे उसका, हम कितना स्टे एक्सक्लूड रखेंगे, एक मिनट रुक जाओ, दिख रहा है? ठीक है, end on, end on date entered into certificate, date entered into certificate, date entered into certificate in respect of signing of the ship, यानी मैं शिप से उतर रहा हूँ वो वाला, in respect of signing of the ship, साइनिंग ऑफ यानी ओ डबल एफ ऑफ, ठीक है, signing off the ship, signing off मतलब साइन ऑफ करना, यानी कि हाँ आप अपने यहाँ से उतर जाओ। समझ आई बात? चलो इसको अलग कर देती हूँ so that you guys don't confuse, ठीक है। इसको अलग कर दिया कि आप लोग कंफ्यूज ना हो। आई होप लिख लिया इसका सबने, हो गया पक्का, चलो फिर उसके बाद स्टूडेंट्स हमारा नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर आता है। अब स्टूडेंट्स आता है हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट। देखो अभी तक हमने पढ़ा भाई अगर 15 लाख से ज़्यादा की इनकम है तो उस पर्सन के लिए सेकंड बेसिक कंडीशन एप्लीकेबल हो जाएगी, ठीक है। लेकिन कुछ कंडीशन उसके लिए लगा दी, क्या अगर वो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है, because all this stuff is about the, all this provisions are about the third category person, that is person of Indian origin, है ना। तो उसको कहा कि सुनो भाई तुम पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन हो, यस, अगर तुम्हारी total income more than rupees 15 lakhs है, 15 लाख से ज़्यादा है ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर, ठीक है, तो तुम्हें हम कुछ और एडिशनल प्रोविजन दे रहे हैं, यानी स्टे जो है तुम्हारा in the pre, uh, in previous year, वो कहता है हाँ हाँ ठीक है मेरे को पता है second basic condition is going to check it out, that is आप लोग देखोगे 60 दिन का स्टे है, अरे रुक जाओ, उसका कहा नहीं नहीं हम 60 दिन नहीं 60 का डबल कर रहे हैं, आपको थोड़ा सा रिलीफ हम दे रहे हैं। Stay in previous year 120 days और मोर है, कहते देखो 60 दिन तो कोई भी पूरा कर लेता है, इतना तो वो रिलेटिव्स के यहाँ फंक्शन ही हो जाता है, उसमें इंडिया आया होगा because person of Indian origin है, तो 120 डेज और मोर है, but, but less than 182 days. मतलब देखो फर्स्ट कंडीशन में 182 डेज या उससे ज़्यादा था, यानी वहाँ सेटिस्फाई नहीं हो रहा, तो उन्होंने कहा देखो सेकंड में तो ये इजीली आ जाएगा, द रीजन बीइंग 60 दिन इजीली हो जाते हैं, नहीं नहीं 120 कर दो, डबल कर दो, 120 डेज और more but less than 182 days, plus उसको कहा आप ना 4 लास्ट प्रीवियस ईयर्स का स्टे चेक करो, stay in last 4 previous year, यानी कैसे 4 प्रीवियस ईयर स्टूडेंट्स, वो पिछले वाले जो हमने बात करी थी ना कि टू, हमारा 2023-24 से पहले वाले 4 साल, उसमें अगर स्टे जो है वो 365 डेज और मोर है, 365 डेज और मोर है, सो इन दैट केस उसको हम कहेंगे वो रेजिडेंट है। यानी सिंपल सी बात हुई, जहाँ 60 दिन देखने थे वहाँ हम 120 दिन देख रहे हैं, ठीक है, उसको भी ये हेल्प हो जाएगा कि उसके डेज डबल कर दी, 120 दिन रुक रहा है, मतलब फिर रेजिडेंट आएगा, अदरवाइज नहीं। लेकिन नाउ द नेक्स्ट थिंग, मैम अगर 182 डेज से ज़्यादा है फिर तो बेसिकली फिर तो रेजिडेंट हो ही गया ना, बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई कर दी फर्स्ट वाली। अब उसको कहा बट मेरी बात सुनो, तुम रेजिडेंट हो लेकिन तुम्हें नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट मानेंगे, क्यों? क्योंकि देखो तुम भी ज़्यादा दिन इंडिया में नहीं हो, तो you will be N O R not the O R. ध्यान रखना इस केस में वो हमेशा एन ओ आर होगा। आप सोच रहे होंगे मैम एडिशनल कंडीशंस चेक कर लें, नहीं करनी, there is even no requirement कि आप एडिशनल कंडीशंस चेक करो, no additional conditions will be check, no additional conditions check, ठीक है, रिक्वायर्ड और required to be check. Check ही नहीं करनी, सिंपल सी सीधी सी बात है, नो बकवास है कि अगर उसका जो स्टे है वो 120 दिन या उससे ज़्यादा बट लेस देन 182 डेज है, चार प्रीवियस ईयर में 365 डेज और मोर है, 15 लाख से ज़्यादा की इनकम है, कौन से वाली, वही वाली एक्सक्लूडिंग द फॉरेन इनकम, तो इन दैट केस स्टूडेंट्स वो सिंपली बन जाएगा resident but on not ordinarily resident. अब हो सकता है आप लोग कंफ्यूज हो रहे हो, इतनी सारी बातें पढ़ ली, इसके लिए पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन के लिए कहीं हम कंफ्यूज ना हो जाए। ऐसे कैसे, नो फेयर बनाया है, एक बार मेरे नोट्स पर आ जाओ। देखो ये सारी बातें हमने यहाँ से कर ली students, okay, that is resident and ordinarily resident, resident but not ordinarily resident, अभी मैंने आपको पढ़ाया, ये क्रू मेंबर वाला पढ़ लिया हमने। अब हम पढ़ने वाले हैं जितना मैंने आपको आर बट एन ओ आर वाला, यानी बेसिकली वही जो हमने पढ़ा इंडियन सिटीजन या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन के लिए, उसको हम समराइज करने वाले हैं। तो समरी करने के लिए रेडी हो? आइए फिर समरी करते हैं। तो चलो फिर समरी करने के लिए तैयार हो जाओ, because it is going to be very interested. देखो क्या रहेगा ना यहाँ पर स्टूडेंट, समरी में लिखो, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर बात आई हमारे पास, इसी के नीचे लिख लो summary for person of Indian origin. तो बेसिकली ये समरी जो है that is for the Indian citizen, for Indian citizen और पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, ठीक है, यानी कि third category person of Indian origin, वो इंडियन सिटीजन होना चाहिए और पर्सन होना चाहिए इंडियन ओरिजिन का, ठीक है, यानी कैटेगरी नंबर 3, आप लिख भी सकते हो कैटेगरी नंबर 3, कैटेगरी नंबर 3, ठीक है। अब उसके केस में क्या आ रहा है, या तो उसका स्टे जो है वो लेस देन 182 डेज होगा, ठीक है स्टूडेंट्स, कितना है, लेस देन 182 डेज, लेस देन 182 डेज, ठीक है, या फिर जो उसका स्टे है वो 120 डेज और मोर होगा, और मोर होगा, बट अप टू 181 होगा, मतलब बट लेस देन 182 डेज। आप लेस देन 182 लिख लो या फिर अप टू 181 लिख लो, ठीक है, दोनों प्रोविजन सेम है, मैं यहाँ लिख रही हूँ बट लेस देन 182 डेज, 120 दिन से ज्यादा है बट हाँ 182 डेज से कम है, 120 या उससे ज्यादा है। थर्ड कैटेगरी होगी कि 182 डेज से भी ज्यादा है, 182 डेज और मोर, ठीक है। पहली कैटेगरी में लेस देन 182 डेज का मतलब हुआ स्टूडेंट्स कि वो 120 दिन भी पूरा नहीं कर रहा, वो माइंड में लेके चलना भाई, अगर ऐसा है तो कंडीशन नंबर 1 भी नहीं हो रही, 182 डेज या वो बेसिक कंडीशन, सेकंड कंडीशन भी वो सेटिस्फाई नहीं कर रहा, so in that case students ये बन जाएगा नॉन रेसिडेंट। सिंपली अगर 120 डेज और मोर वाली कैटेगरी है तो हमें ये चेक करना है कि इसकी जो टोटल इनकम है अगर वो 15 लाख से ज्यादा है, 15 लाख भी नहीं, मोर देन 15 लाख है, ठीक है, प्लस फिर इसका लास्ट 4 प्रीवियस ईयर में स्टे चेक कर लेंगे। स्टे इन इंडिया 365 डेज और मोर, 365 डेज और मोर, ठीक है। कब? इन लास्ट 4 प्रीवियस ईयर्स, लिख लो, in last 4 previous year, that is basically previous year immediately preceding the previous year, that is the current previous year से पहले वाले। तो ये बन जाएगा हमारा resident but not ordinarily resident, ठीक है। पहले केस में वो बन रहा है नॉन रेजिडेंट, सेकंड में आर बट एन ओ आर। यहाँ पे ध्यान क्या रखना है कि ये जो भाई टोटल इनकम की बात हो रही है, ये total income is excluding foreign income, ठीक है, excluding foreign income, excluding foreign income. फिर बात आती है अगर 120 डेज और 182 डेज और मोर है, अरे भाई फिर क्या है, फिर तो वो normal provision, first condition applicable वाला नॉर्मल प्रोविजन, यानी उसके केस में क्या होगा, basic conditions plus additional conditions check करेंगे, अगर वो है तो फिर हम, अगर बेसिक कंडीशंस फुलफिल हो गई तो रेजिडेंट, एडिशनल पूरी हो गई तो resident but ordinarily, otherwise resident but not ordinarily. समझ आ गई, पूरी समरी हो गई यहाँ पर हमारे पास कि कब कौन सा प्रोविजन यहाँ पे लगने वाला है। आई होप सबको अच्छे से समझ आ गया होगा। इसके बाद स्टूडेंट्स एक बार आ जाओ जरा नोट्स पे हमारे पास, ठीक है, यह है नोट्स, या here it is. So how many days an Indian citizen or a person of Indian origin visits in India during the previous year, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी की बुक में, ठीक है, किसी के पास बुक में ये लेस देन 180 लिखा हुआ है, एक बार चेक कर लो, तो प्लीज इसको 182 कर लेना, ठीक है, इसको 182 कर लेना। अच्छा, अब यहाँ पर आया 120 डेज और मोर बट अप टू 181, इसका मतलब क्या है, जो मैंने आपको यहाँ पर पढ़ाया, कंफ्यूज मत होना, जो मैंने नोट्स में लिखवाया ना 182 डेज और मोर बट लेस देन 182, 182 से कम यानी 181, ठीक है, मैंने दोनों तरीके से लिखवा दिया कि जैसे भी पेपर में आएगा we will able to do that, okay. फिर बात आती है अगर एक सौ, अ, वन एटी टू डेज या मोर है, इररिस्पेक्टिव ऑफ टोटल इनकम, हम टोटल इनकम चेक भी नहीं करेंगे, फिर बेसिक और एडिशनल कंडीशन लग जाएगी। समझ आ गई बात? उसके बाद स्टूडेंट्स हमारे पास आता है next topic, that is deemed resident, section 6 subsection 1 8। It is very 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 important topic. Plus ये मैं आपको करवाऊंगी स्टूडेंट्स हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, so get ready for that lecture. और हाँ, ध्यान रखना भाई, इसमें से क्वेश्चन आने के हाईएस्ट चांसेस हैं। कैसा क्वेश्चन आएगा मैम, आप तो सब में से कह रहे हो, बाकी सब में से क्या होने वाला है ना, टोटल इनकम में से जो क्वेश्चन आता है उसमें से एक यहाँ पे आ जाता है। इसमें से क्या रहता है स्टूडेंट्स, यानी बाकी सबका क्या है, पूरा इनकम कंप्यूट करनी आएगी और साथ में रेजिडेंट का स्टेटस दे देंगे। लेकिन डीम्ड रेजिडेंट एक ऐसा है, इसमें से अलग से शॉर्ट नोट आ जाता है, अलग से शॉर्ट नोट आ जाता है। तो अब मुझे फटाफट से मैसेज करो, बताओ कितना समझ आया, कोई डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो डेफिनेटली मेरे से पूछ लो। उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे deemed resident, that is section 6 sub section 1 A. Okay, thank you students, have a nice day and meet in the next session.